आपके शरीर से निकलने वाले टोलेट के कलर से आपके शरीर के बारे में काफी कुछ पता लग जाता है जैसे कि अगर टोलेट हलके पीले रंका या फिर ट्रांसपरेंट आ रहा है तो इसका मतलब आप स्वस्त हैं और पानी भी अच्छे से पी रहे हैं लेकिन अगर ये गाडे पीले रंका है तो इसका मतलब आपके शरीर में पानी की कमी है और आपको इस पर धान देना चाहिए और अगर ये भूरे संतरी कलर का है तो इसका मतलब आपके लीवर में कही ना कहीं प्रॉबलम है और अगर ये पीला जाग वाला है तो इसका मतलब आपकी किडिनी में कही न कहीं प्रॉबलम है और अगर ये हलके लाल रंका आ रहा है तो आपको सचेत हो जाना चाहिए क्योंकि ये किडिनी के साथ-साथ आपकी UTI या फिर ट्यूमर की वज़े से भी हो सकता है आपको ये इंफोमेशन कैसे लगी चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए यूट्यूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और अगर आप इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो मुझे फोलो करना मत बूलेगा मिलते अगली वीडियो में गाइज आपने अभी तक गैस के सिलेंडर भारी भरकम स्टील या लोहे के बने देखे होंगे लेकिन हमारे आजपास इतना सब कुछ चेंज हो रहा है तो क्या गैस के सिलेंडर का रूप चेंज नहीं होना चाहिए फिकर नोट गाइज क्योंकि अब इंडेन आपके सामने नए तरह के गैस सिलेंडर लेकर आचुका है जो की बने हैं फाइबर के आप ठीक सुन रहे हैं जहां पुराने सिलेंडर स्टील के बने होते थे वो काफी जादा भारी होते थे लेकिन नए सिलेंडर अब फाइबर के बने हैं जो की उससे 50 प्रतीशत तक हलके होंगे मज़े की बात यह है कि उनका कुछ हिस्सा पार दर्शी होगा जिसके थुरुआ पसानी से गैस के लेवल का पता कर सकते हैं कि उसमें कितनी गैस बची है और यह आपको